Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत video solution पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
इस सवाल में हमारे पास osmotic pressure दिया हुआ है blood का, जो कि क्या है 7.40 atm है 27 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो the number of mole of glucose to be used per litre for a intravenous injection that is to have the same osmotic pressure as blood is. कहने का मतलब है कि हमें नंबर ऑफ मोल जो कि glucose को रिक्वायर्ड होंगे per litre, ताकि जो इंट्रावेनस इंजेक्शन हम कर रहे हैं blood में उसका osmotic pressure जो है वो सेम हो जाए blood के साथ, मतलब glucose का जो osmotic pressure है वो सेम हो जाए blood के साथ। तो उसके लिए हमको कितने number of moles of glucose चाहिए होंगे per litre. तो आइए देखते हैं इसका हम सॉल्यूशन कैसे निकालेंगे। तो osmotic pressure blood का हमें क्या दे रखा है, ये हमारे पास दे रखा है 7.40 atm, ठीक है। और टेम्परेचर हमारे पास कितना दिया हुआ है, टेम्परेचर 27 डिग्री सेल्सियस है, यानी कि ये 300 डिग्री 300 केल्विन होगा, ठीक है। तो हम जानते हैं पाई जो होता है वो क्या होता है, पाई होता है number of moles of solute by volume of solution into R into T, ठीक है। तो हम जानते हैं number of moles of solute मतलब कि हमको यहाँ पे glucose के मोल्स लिखने हैं, तो इसको हम एन ऑफ glucose लिख सकते हैं इंटू आर हमारे पास कितना दे रखा है, आर है हमारे पास 0.082 और टेम्परेचर 300 केल्विन है, और वॉल्यूम हमें कितना देखा per litre चाहिए, यानी कि वॉल्यूम 1 लीटर होना चाहिए। तो ठीक है, तो हम यहाँ से देख सकते हैं हमारे पास एन ऑफ glucose जो होगा वो क्या आ जाएगा, एन ऑफ glucose जो होगा वो पाई की वैल्यू भी हम पुट कर लेते हैं। पाई हमारे पास कितना है 7.40 into one upon zero point zero eight two into three hundred. तो ये जब इस वैल्यू को हम सॉल्व करते हैं तो हमारे पास जो number of moles of glucose आते हैं वो 0.3 मोल आते हैं। तो यहाँ से हम देख सकते हैं हमारा ऑप्शन जो है वो कौन सा सही है, ए जो ऑप्शन है वो हमारा सही है क्योंकि यही 0.3 मोल्स हैं और बी सी डी गलत होगा। तो आंसर हमारा क्या आ गया है, ए पार्ट हमारा आंसर है, ठीक है। Thank you.